क्या आपने भी Fixed Deposit किया हुआ बैंक के अंदर? तो क्या आपको पता है कि Fixed Deposit करने की कोई लिमिट होती है Income Tax लॉ के हिसाब से? या मैं कह सकता हूं कि सर हम कितने की Fixed Deposit कराएं कि हमें Income Tax का नोटिस ना आए? तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो में पूरा डिटेल में समझाने जा रहा हूं कि Fixed Deposit करने की कोई लिमिट है Income Tax लॉ के हिसाब से, और साथ में आपको बताऊंगा कि अगर आपको Income Tax का नोटिस आ जाता है तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए। तो आशा करूंगा कि वीडियो दोस्तों आप पूरी देखें, और अगर चैनल पर नए हो तो वीडियोस को लाइक करें, share करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। नीचे लाल बटन उसको दबाएं ताकि ऐसे ही वीडियो आपको टाइम टाइम पे मिलती रहे। नमस्कार, मैं Deepak Baisla आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube चैनल पर। जी दोस्तों, तो अब मैं बात करता हूं कि क्या Fixed Deposit करने की कोई लिमिट डिफाइन है Income Tax लॉ के अंदर। बिल्कुल दोस्तों, Income Tax लॉ के हिसाब से अगर आप Fixed Deposit यानी कि आप FD करते हो एक बैंक के अंदर 10 लाख के बराबर या उससे ज्यादा की, यानी कि आपकी यहाँ पे जो टोटल लिमिट है देखा जाए तो कितनी है, वो 10 लाख रुपए की। अगर आप Fixed Deposit करते हो एक बैंक में 10 लाख से ज्यादा की, तो उस केस में क्या होता है, जो बैंक होता है वो उन सारे खातों की जानकारी देता है, यानी कि उन सारे पर्सन्स की डिटेल देता है Income Tax डिपार्टमेंट को जिन्होंने FD करा रखी है 10 लाख से ज्यादा की उनके बैंक के अंदर। दोस्तों ये जो लिमिट डिफाइन है ये एक सिंगल बैंक को लेकर है। इसका मतलब अगर मल्टीपल बैंक्स में आपने FD करा रखी है तो उसको टोटल 10 लाख यहाँ पे काउंट नहीं करेंगे। एक मैं सिंगल बैंक की बात कर रहा हूं, इसको एग्जाम्पल के साथ मैं वीडियो में पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगा। अभी फिलहाल लॉ क्या कहता है उसके बारे में बात करते हैं कि अगर मैं बात करूं एक बैंक की, तो बैंक के अंदर अगर आपने 10 लाख से ज्यादा की एक FD करा रखी है, चाहे आपने दो FD करा रखी है, चाहे एक करा रखी है, चाहे 10 करा रखी है, टोटल एक बैंक के अंदर आपने FD कराई है जिसकी लिमिट 10 लाख से ज्यादा हो जाती है एक फाइनेंशियल ईयर में। दोस्तों यहाँ पे एक फाइनेंशियल ईयर की बात हो रही है, यानी कि एक फाइनेंशियल हमारा कब से स्टार्ट होता है, 1 अप्रैल 2022 से लेके लेट्स सपोज 31 मार्च 2023। तो ये हमारा क्या हो गया, पूरा फाइनेंशियल हो गया 12 महीने के। तो इस 12 महीने के दौरान अगर आपने FD कराई है 10 लाख से ज्यादा की एक बैंक के अंदर, चाहे एक FD कराई है चाहे आपने मल्टीपल FD कराई है, तो उस केस में बैंक जो होता है वो Income Tax डिपार्टमेंट को रिपोर्ट कर देता है इन सारे खातों की जानकारी के बारे में, यानी कि उन पर्संस की जो पैन नंबर है उन सबको रिपोर्ट करता है Income Tax डिपार्टमेंट को जिन्होंने 10 लाख से ज्यादा की FD करवा रखी है उनके साथ। तो देखा जाए तो यहाँ पे जो Fixed Deposit करने की लिमिट है जो Income Tax में डिफाइन है वो 10 लाख रुपए की है। इसका मतलब 10 लाख से ज्यादा अगर आप कर लोगे तो हो सकता है कि जो बैंक ने रिपोर्ट करी है Income Tax डिपार्टमेंट को इंफॉर्मेशन, उसके बेसिस पे Income Tax डिपार्टमेंट आपको लीगल Income Tax का नोटिस भेज सकता है। सो, अब इसके अंदर मैं बात करता हूं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट की। जैसे मैंने बताया कि सर एक FD हम जो करा रहे हैं, मतलब जो मल्टीपल एफडीज करा रहे हैं, क्या हम एक बैंक में कराएं या फिर मल्टीपल बैंक्स में कराएं? तो दोस्तों ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप चाहो तो एक बैंक में करा सकते हो या फिर मल्टीपल बैंक में भी अगर आप करा रहे हो तो कोशिश करो कि 10 लाख से ज्यादा ना हो। लेकिन यहाँ पे जो लिमिट डिफाइन है वो एक बैंक के साथ डिफाइन है। लेकिन आपको पता ही होगा दोस्तों कि आज के टाइम में Income Tax डिपार्टमेंट से कुछ भी छुपाना जो है वो बिल्कुल नामुमकिन है, क्योंकि अभी अभी रिसेंटली क्या हो गया है, Income Tax डिपार्टमेंट में बहुत ज्यादा चेंजेस आए हैं Income Tax लॉ के अंदर। जैसे एआईएस और टीआईएस आ गया है। अब एआईएस टीएस आपको पता होगा कि उसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन उसके अंदर होती है कि आपके पैन पे कितने अकाउंट्स चल रहे हैं, आपके पैन पे कितनी एफडीज चल रही हैं, चाहे उनकी लिमिट 10 लाख से कम भी है तो भी दोस्तों वो आपको एआईएस टीआईएस में आपको सिंपल नजर आ जाएगा। इसका मतलब आप Income Tax डिपार्टमेंट से अब कुछ नहीं छुपा सकते। अब इसको एग्जांपल के साथ समझते हैं। मान लो आपने एसबीआई बैंक में एक FD कर रखी है जिसका अमाउंट है 5 लाख रुपए, और आपने दूसरे साल में यानी कि नेक्स्ट ईयर में आपने एक FD और कराई 8 लाख रुपए की। तो आपको जो नेक्स्ट ईयर की मैं बात कर रहा हूं उस उस साल आपने कितनी FD कराई है, 8 लाख रुपए की। तो इस केस में यानी कि जिस साल आपने 8 लाख रुपए कराई है तो इस केस में एसबीआई बैंक जो है Income Tax डिपार्टमेंट को रिपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि उस साल आपने जो FD कराई है वो कितनी है, 8 लाख रुपए की, और आपकी जो 5 लाख की थी वो पिछले साल की थी। इसका मतलब जो 5 लाख आपका रिन्यू हुआ दोस्तों वो इसके अंदर काउंट नहीं होगा। इसका मतलब रिन्यूअल का जो अमाउंट होता है, जो रिन्यूअल आप FD कराओगे वो 10 लाख की लिमिट के अंदर इंक्लूड नहीं है। आपको एक साल में देखना है कि एक साल में आपने कितनी FD कराई है, रिन्यूअल यहां पे बिल्कुल भी काउंट नहीं होगा। तो ये इसके अंदर एक दोस्तों पॉइंट रखा गया है गवर्नमेंट की तरफ से कि रिन्यूअल को हम इंक्लूड नहीं करेंगे। इसका मतलब आपने नई FD कराई है एक साल में 10 लाख से ज्यादा तो ही बैंक रिपोर्ट करेगा Income Tax डिपार्टमेंट को। अब यहां पे अगर मैं दूसरा एग्जांपल लेता हूं, लेट्स सपोज आपने तीन तीन लाख रुपए की यहां पे 4 FD करा दी एसबीआई बैंक में, तो टोटल लिमिट कितनी होगी एक ही साल में, 12 लाख से ज्यादा होगी। तो उस केस में एसबीआई बैंक जो है Income Tax डिपार्टमेंट को रिपोर्ट कर देगा। अब इसी एग्जांपल में एक चीज मैं जोड़ता हूं कि आपने जो है एसबीआई बैंक के साथ FD कराई लेट्स सपोज 7 लाख रुपए की एक फाइनेंशियल ईयर में, एक ही साल में कराई 7 लाख रुपए की, और आपने दूसरी FD यहां पे करा दी 7 लाख रुपए की एक और बैंक ऑफ इंडिया के साथ, तो टोटल यहां पे कितनी होगी, 14 लाख। तो क्या अब दोनों बैंक रिपोर्ट करेंगे? द आंसर इज नो, क्योंकि जैसे मैंने बताया जो लिमिट यहाँ पे 10 लाख से ज्यादा की है वो एक सिंगल बैंक के लिए रखी गई है। इसका मतलब एसबीआई बैंक अपना इंडिविजुअल देखेगा कितने की FD कराई है, 7 लाख की, बैंक ऑफ इंडिया अपना अलग देखेगा कितने की FD कराई है, 7 लाख की। तो इस केस में यहाँ पे दोनों ही बैंक जो है वो Income Tax डिपार्टमेंट को रिपोर्ट नहीं करेंगे। अब बात करता हूं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट की कि सर अगर हमें Income Tax का नोटिस आ जाता है FD को लेके तो उस केस में क्या करना है। तो दोस्तों आपको घबराने की बात नहीं है, Income Tax का नोटिस आना यहाँ पे इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है जितना आपका सोर्स ऑफ इनकम, क्योंकि जो Income Tax डिपार्टमेंट होता है वो आपके पिछले तीन से चार सालों की आईटीआर देखता है कि अगर आपने Income Tax अपनी प्रॉपरली भर रखा है, आपका प्रॉपर सोर्स ऑफ इनकम है, तो जस्टिफिकेशन है कि अगर आपने दस लाख से ज्यादा की FD करा रखी है तो आपको डरने की बात ही नहीं है, क्योंकि आपका प्रॉपर सोर्स ऑफ इनकम है। लेकिन आपका कोई जेन्युइन सोर्स ऑफ इनकम नहीं है और आप Income Tax रिटर्न भी फाइल नहीं करते हैं, तो उस केस के अंदर Income Tax डिपार्टमेंट दोस्तों आपको पकड़ सकता है। तो आपने ये जरूर ध्यान रखना है। बेसिकली क्या है कि Income Tax डिपार्टमेंट आपकी Income Tax रिटर्न से ये चेक करता है कि भाई इस पर्सन ने अगर बारह लाख रुपए की FD कराई है तो क्या इसकी इतनी इनकम है उस साल में या पिछले सालों में। तो इस चीज को दोस्तों Income Tax डिपार्टमेंट वेरीफाई करता है, रिकंसाइल करता है जो उनके पास रिकॉर्ड होता है इसके बेसिस पे। और तब उसको जब पता लगता है कि नहीं भाई बंदे ने जो Income Tax रिटर्न भरी है वो तो दो लाख रुपए की भर रखी है और बारह लाख की FD करा रखी है, तो जस्टिफिकेशन तो हुआ ही नहीं। तो इसलिए दोस्तों वहां पे income tax department legal notice भेज सकता है और वो आपसे क्वेरी और क्वेश्चन कर सकता है। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी क्वेरी है, कुछ भी सजेशन है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर उसका रिप्लाई करेगी। और दोस्तों इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ एक वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन दी होगी, कुछ ना कुछ एक सोल्यूशन प्रोवाइड किया होगा। दोस्तों इस वीडियो को हमारी लाइक करें, share करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले। Thank you.